Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है, मैं हूं कपिल। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर 141 आज हम कंप्लीट करेंगे। इससे पहले मैंने 140 क्वेश्चन तक का जो वीडियो मैंने पहले ही अपलोड कर दिया, तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हो। तो हम आपको 100 प्लस इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर में जो मैथ के क्वेश्चन जो पूछे गए TET exam में वो आपको हम प्रोवाइड करा रहे हैं। और जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक नहीं देखा है तो आप जाके देख लीजिएगा, सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसी तरीके के आपसे TET exam में, TET exam ही नहीं बल्कि अदर किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में अगर ये आपके टॉपिक रहते हैं, बिलीव करिए वहाँ भी काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है। मोस्टली जो भी आपके TET exam रहते हैं वहाँ पे इसी तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, ये क्वेश्चन तो चल ही रहे हैं, साथ साथ आपको हम टॉपिक्स वाइज आपको वीडियो प्रोवाइड कराते रहेंगे। एक एक टॉपिक्स पे उसके साथ जो रिलेटेड क्वेश्चन जिस तरीके से पूछेगा वो हम आपको प्रोवाइड कराते रहेंगे। 9 से 10-15 मिनट की वो वीडियो रहा करेगी जिसमें सारे क्वेश्चन और विद कॉन्सेप्ट आपको समझा जाएगा। यहाँ पे सिर्फ हम एक एक क्वेश्चन ही आपको यहाँ बताते हैं, वो भी डिफरेंट डिफरेंट तरीके से। तो चलिए शुरू करते हैं अपना सेशन। तो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है बच्चों। क्वेश्चन में बोला गया है 10 सेंटीमीटर त्रिज्या के एक वृत्त में वृत्त की जीवा केंद्र से 6 सेंटीमीटर की दूरी पर है और जीवा की लंबाई आपको बतानी। जीवा को हम बोलते हैं कॉर्ड, कॉर्ड की लेंथ ऑफ कॉर्ड आपको यहाँ पे बताना है। तो मैंने क्वेश्चन दोनों लैंग्वेज में यहाँ पे लिख रखा है, what is the length of the chord of a circle of radius 10 centimetre which is the distance at 6 centimetre from the centre. यानी कि अगर मैंने यहाँ पे डायग्राम ऑलरेडी यहाँ पे ड्रॉ कर रखा है, आप देख लीजिए किस तरीके से आपको वहाँ पे रफली वहाँ पे ड्रॉ करना है। सेंटर मैंने ओ ले लिया है, ओ से इस कॉर्ड यानी कि जीवा मैंने मान ली ए बी, ए बी तक का जो डिस्टेंस है वो आपका बच्चों यहाँ पे 6 सेंटीमीटर लिख रखा है और रेडियस हमारा ओ से ए आपका 10 वहाँ पे गिवन है। तो आपको लेंथ ऑफ कॉर्ड यानी कि ए बी आपको यहाँ पे बताना है, इसकी लेंथ आपकी यहाँ पे क्या रहने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं अपना सेशन। दोस्तों अगर आप चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो देखो करना क्या है आपको, यहाँ पे आपको एक ट्रायंगल आपको यहाँ पे नज़र आ रहा होगा, ट्रायंगल ओ ए एम। तो हम सबसे पहले जाएंगे in triangle, in triangle O A M. Triangle O A M में आपका ये राइट एंगल ट्रायंगल आपका यहाँ पे हो चुका है स्टूडेंट्स। ओके, तो देखो मुझे समझाने में यहाँ पे टाइम लग सकता है, लेकिन जब आप समझ जाओगे तो बिलीव करिए आप का, काफ़ी कम समय में इस क्वेश्चन को आप सॉल्व कर सकते हो। तो लगाइए पाइथागोरस थ्योरम और आपको फाइंड करना सबसे पहले ए एम। तो पाइथागोरस थ्योरम जो हमारी कहती है वो कहती है हाइपोटेनियस का स्क्वायर यानी कि कर्ण का स्क्वायर is equal to लंब का स्क्वायर प्लस आधार यानी कि बेस का स्क्वायर। तो O A square is equal to आप लिखोगे ओ एम का स्क्वायर प्लस ए एम का स्क्वायर, ठीक है। ओ से ए तक का जो डिस्टेंस है वो आपका 10 दे रखा है, यानी कि 10 square is equal to O से एम दे रखा है 6 का स्क्वायर प्लस ए से एम हमें यहाँ पे बिल्कुल पता नहीं है, वो हमें फाइंड करना है, ठीक है। 10 का स्क्वायर 100 हो गया, 6 का स्क्वायर 36 होता तो इसको मैं लेके जा रहा हूँ लेफ्ट हैंड पे, तो साइन इसका चेंज हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा, is equal to A M square, ठीक है ना। 100 में से जब आपका 36 यहाँ पे माइनस करोगे तो you will get 64 आपको यहाँ पे मिलेगा ए एम का स्क्वायर। तो जो ए एम आपका आ जाएगा स्टूडेंट्स, अब आपको यहाँ पे दिख ही गया होगा, वो आपका आएगा एट, यानी कि प्लस माइनस एट आता है, लेकिन डिस्टेंस जो हमारी होती है वो हमारी पॉजिटिव होती है, इसीलिए हम ए एम की जो वैल्यू लेंगे वो लेंगे ओनली एट सेंटीमीटर। यानी कि बात की जाए इसकी ए से एम तक की जो लेंथ है वो आपकी एट आ चुकी है। लेकिन क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है लेंथ ऑफ कॉर्ड, यानी कि A B length of chord आपका होता है डबल ऑफ ए एम। तो देखो एक थ्योरम होती है आपकी, जो सेंटर से जो भी कॉर्ड पे परपेंडिकुलर होता है उस कॉर्ड को दो इक्वल पार्ट में आपको डिवाइड करता है, यानी कि ए से एम और एस एम से बी तक का जो लेंथ होगा वो आपका इक्वल होता है, यानी कि हम बोल सकते हैं डबल ऑफ ए एम यहाँ पे होने वाला है। तो आपका यहाँ पे जो आंसर आएगा बच्चों वो आएगा टू मल्टीप्लाई एट, यानी कि आपका जो होगा सिक्सटीन सेंटीमीटर यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। तो देखिए इस तरीके से आपको क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको यही मेथड वहाँ पे आपको लगाना है। एंड आई होप आपको सब कुछ समझ आ गया होगा। तो इसका जो ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे बिल्कुल सही हो गया है। देखो अगर कोई भी अगर डाउट रह गया तो प्लीज़ आप इस वीडियो को वापस से आप प्ले करके दोबारा से समझ सकते हो। ओके, दोबारा समझाऊंगा तो देखो वीडियो ज़्यादा लेंथी हो जाएगा। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नए क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। Take care and wait for the next video.